सुबह जागने के तुरंत बाद भूल से भी ना करे ये काम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। ऐसे कौन से काम है जो सुबह जागने के तुरंत बाद हमें नहीं करने चाहिए, तो आइए जानते हैं। दोस्तों, स्त्री हो या पुरुष, दोनों के लिए सुबह की शुरुआत अच्छी हो जाए तो पूरा दिन सुखद और शांत रहता है। इसी वजह से सुबह सुबह कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिससे दिन की शुरुआत ही बिगड़ जाए। यदि ऐसा होता है तो पूरे दिन ही हमारे स्वभाव पर और सभी कामों पर इसका गलत असर पड़ता है। तो आइए जानते हैं कौन से है वो काम जो सुबह सुबह हमें नहीं करने चाहिए। पहली बात है, वाद विवाद न करे। सुबह उठते ही जीवन साथी से या परिवार के किसी और सदस्य से वाद विवाद नहीं करना चाहिए। सुबह उठते ही परिवार के सदस्यों के साथ प्रसन्न होकर मिले। यदि सुबह ही वाद विवाद हो जाएगा तो दिन भर इसका तनाव बना रहेगा। हम स्वयं भी दुखी रहेंगे और परिवार के सदस्य भी। दूसरी बात, क्रोध न करे। क्रोध को इंसान का सबसे बड़ा शत्रु बताया गया है। इस भाव में किए गए कार्य परेशानियों का ही कारण बनते हैं। यदि दिन की शुरुआत में ही हमें गुस्सा आ जाएगा तो पूरे दिन स्वभाव में ये भाव बना रहेगा। क्रोध में व्यक्ति को सही गलत का ध्यान नहीं रह पाता है, वाणी पर नियंत्रण नहीं रह पाता है। कभी-कभी ऐसे शब्द बोल दिए जाते हैं जो रिश्तों को बर्बाद भी कर सकते हैं। इसलिए इस बुराई से दूर ही रहना चाहिए। क्रोध को काबू करने के लिए सुबह-सुबह कुछ देर तक योग ध्यान करना चाहिए। तीसरी बात, किसी का अपमान न करे। सुबह के समय परिवार के सभी सदस्यों के साथ सम्मानपूर्वक व्यवहार करना चाहिए। विशेष रूप से माता-पिता के संबंध में ये बात हमेशा ध्यान रखना चाहिए। परिवार में कभी-कभी कुछ ऐसी बातें हो जाती है जब रिश्तों में तनाव उत्पन्न हो जाता है। ऐसी स्थितियों में किसी का अपमान नहीं करना चाहिए। परिवार में कही गई अपमानजनक बातें दोनों पक्षों को बहुत पीड़ा देती है। यदि सुबह ऐसा हो जाए तो दिन भर मन उदास रहता है। चौथी बात, ज्यादा देर तक सोना नहीं चाहिए। सुबह ब्रह्म मुहूर्त में यानी सवेरे से पहले ही बिस्तर छोड़ देना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार सुबह जल्दी जागने वाले लोगों के ऊपर सभी देवताओं की कृपा बनी रहती है।
साथ ही स्वास्थ्य के लिए भी यह वरदान है। जो लोग सुबह देर तक सोते हैं वे आलस्य का शिकार हो सकते हैं। इस कारण दिन भर कार्यों में गति नहीं बन पाती है, उत्साह में कमी आती है। सुबह देर तक सोना स्वास्थ्य के लिए भी हानिकारक है। मोटापे की समस्या हो सकती है और त्वचा की चमक भी कम हो सकती है। पांचवी बात, झूठ नहीं बोलना चाहिए। ये बात सभी जानते हैं कि झूठ नहीं बोलना चाहिए, लेकिन फिर भी अधिकांश लोग झूठ बोलते हैं। कम से कम सुबह सुबह तो झूठ नहीं बोलना चाहिए। यदि दिन की शुरुआत ही झूठ के साथ होगी तो पता नहीं दिन में कितने झूठ बोलने पड़ सकते हैं। झूठ बोलना भी पाप ही माना गया है, इससे बचना चाहिए। विशेष रूप से माता-पिता को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि बच्चों के सामने झूठ न बोले, क्योंकि बच्चे जैसा देखेंगे वैसा ही करेंगे। दिन की शुरुआत सत्य का आचरण करते हुए ही करनी चाहिए। सत्य का आचरण करना यानी सच बोलना। धूम्रपान करना। धूम्रपान चाहे किसी भी वक्त किया जाए वह नुकसानदायी होता है, लेकिन सुबह उठने के तुरंत बाद सिगरेट पीना बहुत ही हानिकारक हो सकता है। इससे कैंसर होने की आशंका बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। शराब पीना। कई लोग ऐसे होते हैं जो अपने सुबह की शुरुआत शराब पीने से ही करते हैं। सुबह उठने के साथ ही शराब पीना सेहत के लिए काफ़ी नुकसानदायक होता है। कॉफ़ी पीना। दुनिया में ज़्यादातर लोग ऐसे हैं जो अपने सुबह की शुरुआत कॉफ़ी या चाय से करते हैं, पर विशेषज्ञों की माने तो सुबह कॉफ़ी पीने से दिमाग में केमिकल का लेवल बढ़ जाता है, जिससे शरीर में कई सारी बीमारियां उत्पन्न हो सकती है। काम की शुरुआत करने के बाद कॉफ़ी का सेवन करना फायदेमंद होता है। साथ ही सुबह खाली पेट चाय या कॉफ़ी ना पिए। तो दोस्तों, ये थे वो कुछ काम जो हमें सुबह उठने के बाद नहीं करने चाहिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद करता हूँ। वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो आप देख सकें। धन्यवाद।